मॉम्स रेस्पी में आपका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं चौकलेट पैनकेक तो चलिए शुरू करते हैं बनाना पैनकेक बनाना शुरू करते हैं उसके लिए हमें चाहिए मैदा यह वन कप प्लस वन फोर्थ कप मैदा लिया हमने वन कप वाम मिल्क लिया वन फोर्थ क बटर भी ले सकते हैं कि मैल्किट गी है और बेकिंग पाउडर बेकिंग सोड़ा और पेनिला एसंस और पिंच ऑफ सॉल्ट हमें यही चाहिए तो हम शुरू करते है बनाना सबसे पहले हम गी लेंगे डालेंगे इसके अंदर वेड़िज़ा कि खाल बीदा भी जाहिए ज़य हुए और इसके अंदर हम बैनिल एसंस दीटेंगे 1-4 टी स्पून बैनिल एसंस डाला लेए rarely motherf… कि वन फोर टीस्पून हमने वेली नाजसन टाल दिया इसके अंदर अब हम इसको बीट कर लेंगे अब हम इसको बीट कर लिया है अच्छे से थोड़े वाइट हो गया इसका कलर अब हम इसमें दूद भी डाल देंगे अब हम इसमें मैदा भी एड़ कर देंगे मैदा हमने मिला दिये अब हम इसको मिला लेंगे अच्छे से हमने बीट करना है इसको अब हम इसमें अब हम डालेंगे बेकिंग पाउडर यह वन टेबल स्पून बेकिंग पाउडर है वह डाल देंगे हम इसमें पाउडर देंगे आप देख रहोंगे यह फ्लफी हो गया ती आप देखर रही होंगे जलसे फ्लफ्य भी हो गया इसे पर ज्ञाग आ गई जैसे यह डाला दूर तो इसके पर ज्ञाग आ गई इसने दूर डालना बहुत जरूरी है अब हम इसको मिक्स ul को कि अच्छे से मिक्स कर लेगा यह हमने मिला लिया है पुरा बीट हो गया है अब हम इसमें कोको बाउडर डालेंगे बन टेबल स्पून कोको बाउडर डाला हमने बन टेबल स्पून हमने डाल दिया कोको बाउडर हाफ टेबल स्पून और डालेंगे मिसमें कोको बाउडर कि अब हम इसको मिक्स करेंगे हम इसमें थोड़ा सा दूर डालेंगे क्यों को को पॉडर मिक्स करने के लिए हमें थोड़ा सा दूर भी जी लिए अब हमारा मिक्स हो गया है चौकलेट पैंकेक का बेटर मिक्स हो गया है अब हमारा अब हम बनाना स्टार्ट करते है अब यह सिखेगा थोड़े इसमें बबल्स आ जाएंगे फिर हम इसको उतार लेंगे पलट देंगे इसको कि वबल्स आ गया है अब हमने इसको पूरा नहीं सिख न पस ऐसे ही इसी स्टेश पर हम इसको पलट देंगे इसको पलट दिया अब यह इदर से भी सिख जाए यह सिग गया है अब हम इसको उतार लेंगे अब हम दालेंगे झालेंगे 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 पहलेंगे कि अब हम इसको करेंगे यह हमारे चॉक्लेट पैंकेक बन कर त्यार है अगर आपको यह मेरी रेस्पी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को आन कर दीजिए ताकि जब भी हम नया कंटेंट डालें तो आपको पता च मेरे थेंक यू